इंस्टेंट नूडल्स जो के जट पर त्यार होते हैं और जाइके में मज़े के होते हैं यह आपकी जान के साथ और आपकी सेहत के साथ क्या हशर करते हैं अंदर क्या आपको अंदाजा है Instant noodles है क्या? एक packet के अंदर बजार में noodles solid form में मिलते हैं साथ एक taste maker मिलता है इसको पानी में गरम करके taste maker अंडर जो powder सा डाला जाता है इसको घोल के बनाए एक से दो मिनिट में ये लजीज सा मज़ेदार सा एक खाना noodles का तियार होता है आजकर ये इतना पसंद किया जाता है hostalites का फेवरेट खाना है माओ के लिए बड़ी असानी है बच्चो को noodle खिलाओ दो मिनिट में बनाओ फारिक करो रात का खाना ना बनाना पड़े कुछ हो जाए instant noodle खिलाओ खतम करो बच्चो का फेवरेट फूड होता है लंच में डिमार्ड करते है instant noodle जितना जल्दी बनता है लेकिन आपको पता है कि हजम कितनी मुश्किल से होता है कितनी देर से होता है तहकीक के मताबिक वो कैमरा जो मुँ में डालके मेदे और आंतों को चेक करता है उसमें जाके देखा गया कि दो घंटे के बाद भी instant noodle जो था वो हजम नहीं हुआ था जबकि इस टाइम पे बाकी खाने हजम हो जाते है instant noodle में ना फाइबर है ना प्रोटीन है इसके अंदर कोई ऐसी चीज नहीं जो हम कहें कि ये बच्चों की सहत के लिए बड़ों की सहत के लिए बहुत ज़रूरी है इसके अंदर unsaturated healthy fats बहुत जादा पाये जाते हैं इसमें sodium का content बहुत जादा है यानि के sodium की वज़ा से जो दिल की बिमारियां बनती है और उसके बाद जो death rate है वो जो increase हो जाते है वो सब इसमें मौझूद है इसके अंदर glycemic load भी बहुत मौझूद है यानि के जो चीनी की मिगदार है वो भी बहुत मौझूद है ये metabolic syndrome की बहुत बड़ी cause है metabolic syndrome heart की diseases की बहुत बड़ी वज़ा है इंसानों में ये instant noodles जो हैं आपके जिसम के अंदर जाकर ऐसे cells को activate करते हैं जो के cancer बनाते हैं cancer causing cells जो जिसम में मौरूद होते हैं उनको जगा देते हैं आपके मुक्तलिफ किसम के आंतों के cancer और पेट के cancer की बहुत बड़ी वज़ा है sugar और blood pressure के मरीजों के लिए instant noodles तो बहुत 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 बुर है बिल्कुल भी नहीं लेने चाहिए instant noodles weight gain की बहुत बड़ी वज़ा है अगर आपको instant noodles खाने का बहुत ही दिलकार है तो आप खा कैसे सकते हैं ये multi grain की सूरत में पाए जाते हैं जिसमें high fiber content होता है वो आपकी सहत के लिए फिर अच्छा है आप अगर instant noodles घर में बना रहे हैं उसमें सबजियां खुद आड़ कर ले उसमें protein, chicken खुद आड़ कर ले instant noodles को regular basis पे मत खाएं मत इस्तमाल करें क्योंके जो regular basis पे हो खाएंगे उनको वो सब मसायल होंगे जो मैंने बताएं तो ये जो वक्ती जुबान का चसका, वक्त बचाना और असानी से बनना ये आगे जाके आपकी सहत को बरबाद कर देगा, इससे बेतर है कि आप इसको ना ले और जितने लोगों को मना कर सेके उनको ज़रूर मना करें बहुर शुक्रिया